साई की बात बचे तुम मेरी छत्रचाया में बिलकुल महफूज हो मेरे बचे बिलकुल महफूज हो कोई भला अपने पिता के पास महफूज नहीं रह सकता बोलो तुम अपने पिता की छत्रचाया में हो और तुम बिल्कुल महफूज हो मेरे बच्चे बिल्कुल महफूज हो और सुनो पता है माता पिता का जो सर है वो कब उपर उड़ता है तब जब उनके बच्चे बहुत आगे जाकर उनका नाम उचा करते हैं गर्व से नाम उचा करते हैं और वही तुम करना चाहते हो तो मुझे बहुत खुशी है मेरे बच्चे और जिस दिन तुम अपने माबाप का नाम उचा करोगे ना उस दिन मुझे बहुत खुशी होगी और भी ऐसे लोग होते हैं और भी ऐसे बच्चे होते हैं जो अपने मात पिता का नाम डुबा देते हैं लेकिन हमेशा उनके साथ होता उल्टा है मैं अपने उन भी बच्चों से कहूँगा कि दुख मत करना क्योंकि देखो कोई किसी का सगा संबंदी यहाँ पर नहीं है मेरे बच्चे सब आत्माएं हैं जितने भी लोग धर्ती पर है न यहां रिष्टा जो बना हुआ है वो यहीं खतम हो जाएगा सब रिष्टे उपर जाकर अलग हो जाते हैं यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक दूसरे से जो रिष्टा होता है न वो सिर्फ नाम का होता है आत्मा का होता है तो अपनी आत्मा को दूसरे की आत्मा से जोड कर रिष्टे बना कर यहां रखो संसार की रूप में रखो लेकिन इतना भी मत परिशान हो जाओ कि अपने आपको भी खतम कर लो अपने जिंदकी जीने की इच्छा खतम कर लो यह मैं बिलकुल नहीं चाहता और अगर फिर भी तुमें रिष्टा रखना है तो मुझसे रखो न अपने बाबा से रखो अपने बाबा से उमीदे करो मैं करूंगा तुमारे लिए सही सब कुछ सही करूंगा सब कुछ ठीक करूंगा और जिनके बच्छे अच्छे हैं वो उनके कर्मों का फल हैं देखो हर किसी को अपने कर्मों के फल के हिसाब से मिलता है तो किसी पर तुम किसी की तुलना नहीं कर सकते किसी की जिन्दगी से समझ कहे ना मेरी बात को और सुनो तुम्हें जो सपनों में ये साप दिखाई देते हैं न तो जाओ तुम्हें महादेव जी पुकार रहे हैं उनके पास जाओ और उन्हें जल चड़ा कर आना उन्हें जल और कच्चा दूट चड़ा कर आना वो तुम्हें बुला रहे हैं क्योंकि तुम कुछ कहकर आये थे उनसे एक बार और वो तुमने पूरा नहीं किया है तो चले जाओ उनके पास और जो कहा था, तुमें याद है न तो सोमवार वाले दिन मंदर जाना और अपनी मनन जो भी है जो भी तुमने कहा है उसे पूरा करके आना, ठीक है न और सुनो, किसने कहा कि तुम लावारिस हो, किसने कह दिया, बोलो, मैं हूना तुम्हारे साथ तुम्हारा बाबा, जब तुम्हारा बाबा तुम्हारे साथ है, तो कोई तुम्हें लावारिस कहे या तुम अपने आपको लावारिस समझो, यह अच्छी बात नहीं है मेरे भीड में रहोगी और ऐसे बहुत सारे लोग तुम्हें दे दू तुम्हारे आसपास जो तुम्हारे अपने तो है लेकिन अपने होकर तुम्हारे अपने नहीं तो फिर क्या करोगे ऐसे लोगों का जो तुम्हारे साथ होकर भी तुम्हारे साथ नहीं कम से कम तुम शांती से कि मैं तुम्हें क्या समझा रहा हूं समझो इस बात को और सुनो बार बार किसी को अपने अच्छे होने की सफाया पेश बिल्कुल भी मत करना जिसे समझना होगा वो समझेगा और जिसे नहीं समझना होगा वो बिल्कुल भी नहीं समझेगा तो जाने दोना और सुनो आज करन तुम अपने लिए अपने कदर करने लगे हो अपने उपर आत्म विश्वास करने लगे हो पहले तुम चार लोगों में बैट करना अपने आत्म विश्वास के साथ में अपनी बात नहीं रख पाते थे चार लोगों के बीच बैट नहीं पाते थे अपनी इज़त नहीं करते लेकिन अब से तुम्हारे भावनाओं में तुम्हारे अंदर इतना बदलाव आ गया है कि तुम्हारे अंदर आत्मविश्वास पैदा हो गया है और तुम चार लोगों में बैठ कर अपनी बात को भी रखते हो, कहते भी हो और खुद की कदर भी करते हो और इज़त भी करते ह यही तो बात है मेरे बच्चे, जब मेरा बच्चा मुझसे जुड़ता है ना, तो मैं उसे सबसे पहले खुद की इज़त करना सिखाता हूँ, दुनिया की इज़त तो मैं करना सिखाता ही सिखाता हूँ, लेकिन खुद की इज़त भी करना सिखाता हूँ, और तुम्हें मैंन तो वो पूरी सच्चाई के साथ कहो, क्योंकि देखो उसमें कोई भी बात ऐसी ना हो कि तुम किसी की बुराई कर रहे हो, या फिर बुराई कोई बढ़ा चढ़ा कर या कुछ चीजों को मिश्रित करकर तुम कह रहे हो, नहीं, जो बात है बस वही कह दो, लेकिन तुमें किसी की बुराई नहीं करनी है, तुम जो बात है वो बात तुम कह सकते हो, लेकिन अपनी तरफ से तोड मोड कर जोड कर नहीं कहना है तुमें, क्योंकि तुम मेरे बच्चे हो और तुमें सामने वाले तक जो भी बात पहुचानी है ना वो अधूरी हो, ना उसमें कुछ मिलाव कोई बातों को समझाना पड़े या सफाई पेश करनी पड़े, किसी के भी सामने, समझ गए ना और सुनो मेरी बात को, तुम्हारे मन में जिस इंसान को लेकर नफरत आ रही है ना और तुम उस इंसान के सामने बार बार नहीं आना चाहते, लेकिन मैं उस इंसान को बार बा तो उस कारण तो मुझसे पीछे हड सकते हो, लेकिन ऐसी छोटी छोटी बातों के लिए नहीं, बिलकुल नहीं, देखो जाती धरम, तुम मेरे बच्चे हो और तुम यह नहीं कर सकते हो, मैं बोलता हूँ ना, सबका मालिक एक है, सब इस दुनिया में एक सम्मान है, सबका एक खून है, और जो लोग धरम जाती करते हैं ना, वो लोग इनसान कहलाने के लाइक है ही नहीं, क्या हम जानवरों में जाती और धरम करते हैं, करते हैं क्या, तो फिर इनसानों में क्यों करते हैं हम, अब जब जानवर, पक्षी, पशू-पक्षी, क्या इसमें हमने जाती बन करो बिल्कुल नहीं मुझे ये बिल्कुल पसद नहीं और सुनो मेरे बात को देखो बरदाश करने की एक सीमा होती है जहां तुमसे बरदाश हो पाए वहां तक बरदाश करना देखो मैंने हमेशा जुखने को कहा है लेकिन वही तक जहां तुम्हारे आत्मसम्मान तक कोई ब और सुनो तुम्हे जो खुशी मिलती है ना अंतर आत्मा से जो तुम्हा़ी आंतरिक खुशी होती है बस वही चीज़े किया करो। वो कोई और नहीं कर सकता, वो तुम्हें खुद ही पैता करनी होगी, कि तुम्हें आंतरी खुशी किन चीजों में मिलती है, तुम्हें वही काम करना होगा, वही चीजें करनी होगी, समझ गए न, क्यूं चीजों को दुबारा से शुरू करना चाहते हो, जो चीजें पहले से तुम्हारा दिमागी उथल पुथल हो जाएगा तो जहां हो भही रहकर आगे के बारे में सोचो की आगे क्या करना है उसी में तुम्हारे तरक की निश्यत है समझ कहे ना मेरी बात को तो उसी में आगे बढ़ो, खुश रहो आज का साई संदेश समझ तुम्हारे